तो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप Fisdom एप्लीकेशन में फ्री demate account कैसे ओपन करेंगे। आपके सामने यहाँ पर live free demat account open करके दिखाने वाला हूँ। अगर आप Fisdom एप्लीकेशन में जो है कि इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ट्रेडिंग करना चाहते हैं, स्टॉक में पैसे लगाना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए एक बेस्ट अल्टरनेटिव है। तो यहाँ पर Fisdom एप्लीकेशन में demate account kaise open करना है आप लोग के सामने स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, जिससे कि आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। तो इस एप्लीकेशन में अपना demate account open करने के लिए सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद सिंपली ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे ओपन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा। साथ में यहाँ पर जो भी सर्विसेज हैं, साथ में यहाँ पर जो भी फीचर्स हैं यहाँ पर शो करने लगेंगे। तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पर गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। जैसे गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे तो आप लोग के सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आता है। पहला मोबाइल नंबर, सेकंड जो है कि ईमेल। आप लोग मोबाइल नंबर के थ्रू भी अपना demate account open कर सकते हैं, जबकि ईमेल आईडी के थ्रू भी यहाँ पर demate account open कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर इंटर कर देता हूँ। इसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके इंटर किए हुए मोबाइल नंबर के पर एक ओटीपी आएगा। सिंपली ओटीपी को फिलअप करेंगे। इसके बाद सबमिट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आपको जो है कि नोटिफिकेशन करने के लिए अलाउ मांगेगा, तो अलाउ कर देंगे। इसके बाद आपसे ईमेल आईडी मांगेगा, ठीक है। यहाँ पर ईमेल आईडी का वेरिफिकेशन भी जरूरी है, तो सिंपली यहाँ पर एक ईमेल आईडी दे देंगे जो आपके फ़ोन में होगा अभी। ईमेल आईडी देने के बाद सिंपली गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके ईमेल आईडी पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को सिंपली यहाँ पर फिलअप करना है। फोर डिजिट का ओटीपी आएगा। चलिए ओटीपी सिंपली यहाँ पर फिलअप करके सबमिट ओटीपी पर क्लिक करते हैं। जैसे यहाँ सबमिट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं आप लोगों को कुछ यहाँ पर डिटेल दिखाया जाता है, जैसे कि कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आप लोग को शो करेगा, जैसे यहाँ पर ऑर्डर शो करेगा, यहाँ पर पोर्टफोलियो शो करेगा, यहाँ पर फंड वगैरह शो करेगा, ठीक है। लेकिन ये अभी demate account जो है कि एक्टिवेटेड नहीं है, तो सबसे पहले हम लोग को इसे एक्टिवेट करना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ ओपन फ्री ट्रेडिंग एक demate account, ठीक है। साथ में यहाँ पर गेट एक्सेस टू जो है कि stocks, mutual fund, IPO and FNO, ठीक है। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। इसमें आपका केवाईसी डिटेल्स फेस करेगा यहाँ पर। तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर पैन का डिटेल देना है, अपना पैन नंबर देना है, इसके बाद अपना नाम देना है जो पैन कार्ड में लिखा होगा, प्लस आपका डेट ऑफ बर्थ देना होगा जो आपके पैन कार्ड में लिखा होगा। इसके बाद इंडियन पर सिलेक्ट करके सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा पैन कार्ड जो है वेरीफाइड हो चुका है। Excellent, your PAN personal details are in order, ठीक है। इसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे। जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ये प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद आपका जो पैन कार्ड में डिटेल है वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा।
आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि योर केवाईसी इनकम्प्लीट, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है your KYC incomplete as per SEBI you need to complete your KYC start to start investing, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा जो है कि नंबर लिखा हुआ है, पैन कार्ड का डिटेल लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पर पांच स्टेप में जो है कि मेरा demate account open हो-, होने वाला है। सबसे पहले आप लोग ये, आप लोगों को जो है कि डिजी लॉकर के थ्रू आप लोगों को ये वेरीफाई करना होगा कि आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है कि नहीं, ठीक है। इसके बाद पर्सनल डिटेल देना होगा, इसके बाद बैंक डिटेल देना होगा, इसके बाद ट्रेडिंग डिटेल देना पड़ेगा और लास्ट में ये साइन करने के बाद आपका demate account जो है कि ओपन हो जाएगा। तो सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से प्रोसेसिंग होगा, तो आप लोग को थोड़ा सा वेट करना होगा। इसके बाद फेसिंग your KYC status आएगा। इसके बाद आप लोगों के सामने इसके बाद आपके सामने मेरी पहचान का ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा, जहां पर आप लोगों को आधार नंबर देना है। आधार नंबर देने के बाद सिंपली इस टेक्स्ट को यहां पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, कैप्चा यहां पर फिलअप करेंगे। इसके बाद आपके सामने आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। सिंपली उस ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करेंगे, ठीक है। तो मेरे Aadhaar card registered mobile number पर एक ओटीपी आ चुका है। ओटीपी फिलअप करने के बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है कि आपके सामने कुछ इस तरीके से रीडायरेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आप लोगों से सिक्स डिजिट का यहाँ पर जो है कि डिजी लॉकर पिन मांगा जाता है। अगर आपके पास पिन नहीं है तो फॉरगेट सिक्योरिटी पिन पर क्लिक करके फॉरगेट कर सकते हैं। मैं सिंपली यहाँ पर जो है कि अपना जो है कि जो भी मेरा पिन है वो दे देता हूँ। पिन देने के बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर इनकरेक्ट पिन देख सकते हैं, तो दोबारा से सही से पिन डालेंगे। इसके बाद आप लोगों से यहाँ पर अलाउ मांगेगा अकाउंट ओपनिंग करने के लिए। यहाँ पर दो डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को सेलेक्ट ऑलरेडी सेलेक्टेड रहेगा, आपका आधार कार्ड प्लस आपका पैन कार्ड का पैन कार्ड का जो भी रिकॉर्ड होगा। इसके बाद सिंपली अलाउ पर क्लिक करेंगे और जैसे ही अलाउ पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है दोबारा से ही रीडायरेक्ट कर देगा अकाउंट ओपनिंग पेज पर। इसके बाद आप लोगों से इन सभी डॉक्यूमेंट्स का परमिशंस मांगेगा, जैसे कि आपका Aadhaar card, PAN card plus address detail. तो सिंपली अलाउ परमिशंस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर DigiLocker plus personal details यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर बैंक डिटेल हम लोग को इंटर करना है। सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका नाम आ जाएगा, प्लस आप लोग को father's name, mother's name, gender select करेंगे और मसल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे कि सिंगल है या फिर मैरिड है। इसके बाद सेव, सेव एंड कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका यहाँ पर प्रोफेशनल इन्फॉर्मेशन पूछा जाता है कि आप क्या करते हैं, तो मैं सिंपली स्टूडेंट पर यहाँ से सेलेक्ट करूँगा। इसके बाद इनकम स्लैब यहाँ पर एक लाख से लेस देन करूँगा। इसके बाद सिंपली सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर नॉमिनी ऐड करने के लिए बोला जा रहा है, तो आप इसे नॉर्मली स्किप भी कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर इसे स्किप कर दे रहा हूँ नॉमिनी डिटेल को। इसके बाद आप लोगों को एक सिग्नेचर यहाँ से अपलोड करना है, तो सिंपली आप लोग को यहाँ पर क्लिक करके यहाँ से जो भी सिग्नेचर होगा, ठीक है, आप लोग कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने सिग्नेचर कर दिया, कंफर्म पर सिंपली यहाँ पर क्लिक करते हैं, ठीक है। और कंफर्म पर क्लिक करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप लोगों को सिग्नेचर वही करना है।
जो आप लोग का पैन कार्ड वगैरह में आपका सिग्नेचर होगा। इसके बाद अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड देना है, अकाउंट नंबर देना है, री री इंटर अकाउंट नंबर देना है। इसके बाद सेविंग अकाउंट है, करंट अकाउंट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद एक रुपये का पेमेंट आपके अकाउंट में आएगा। सिंपली आपके अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए सिंपली वेरीफाई अकाउंट पर सिंपली क्लिक करेंगे और जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके अकाउंट में एक रुपये का अमाउंट क्रेडिट हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं वेरीफाई your account है। मेरे अकाउंट में आप देख सकते हैं कि एक रुपये का अमाउंट जो है कि आ चुका है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद कंटिन्यू यहाँ पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि कितने साल का आपके पास ट्रेडिंग का एक्सपीरियंस है। तो मेरे जीरो टू वन ईयर मैं यहाँ से सेलेक्ट कर देता हूँ क्योंकि मुझे कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है। यहाँ पर सिंपली वेट करेंगे। आप लोग को एक सेल्फी यहाँ से अपलोड करना पड़ेगा। सिंपली ओपन कैमरा पर क्लिक करेंगे और आप लोग को यहाँ से अलाउ पर क्लिक करके, ठीक है, लोकेशन वगैरह सब कुछ करके यहाँ से जो है कि आप लोग एक सेल्फी आप लोग यहाँ से अपलोड कर लेंगे। इसके बाद सेल्फी लेकर के सिंपली अपलोड पर क्लिक करेंगे। सेल्फी यहाँ पर अपलोड हो चुका है। कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है कि single K Y C for investment simply continue पर क्लिक करेंगे। इसके बाद कौन कौन सर्विसेज इन्वेस्टमेंट चालू करना चाहते हैं, जैसे cash, future and option and currency, तो यहाँ पर सिंपली लेट्स कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। और आप लोग को यहाँ पर स्टेटमेंट वगैरह अपलोड करना रहता है, तो अभी मैं कुछ भी अपलोड नहीं करने वाला हूँ। सिंपली यहाँ पर segment will not be active, तो ओके कोई दिक्कत नहीं है, अभी एक्टिवेट नहीं करेंगे। इसके बाद यहाँ पर ई साइन करना पड़ेगा, ठीक है। ई साइन करने के लिए प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, अगेन प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ई साइन पेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद सिंपली साइन नाउ पर क्लिक करेंगे। जैसे साइन नाउ पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा इस तरीके से, तो वेट करना है। इसके बाद एन एस डी एल का प्रोटीन वेबसाइट ओपन हो जाएगा। सबसे पहले कंसेंट पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आधार नंबर डालेंगे, इसके बाद सेंड ओ टी पी पर क्लिक करेंगे और आधार ओ टी पी के माध्यम से ई साइन करने के बाद आपका demate account लगभग 24 से 48 घंटे के अंदर में एक्टिवेट हो जाएगा। इसके बाद आप अपने demate account के थ्रू इन्वेस्टमेंट करने के लिए, एफ एन ओ करने के लिए सारे एक्टिविटी आप लोग कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना demate account open कर सकते हैं। और मैं यहाँ पर demate account जो है कि मेरा ऑलरेडी कई सारे demate account है, इसलिए मैं यहाँ पर ओपन करके नहीं दिखाने वाला हूँ फाइनली साइन करके। लेकिन आप आसानी से यहाँ तक जो है कि आप अपने अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। ई साइन करने के बाद आप ट्रेडिंग वगैरह सब कुछ कर सकते हैं। तो I hope इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को हेल्प मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ।